फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Active Transport. प्रीवियस लेक्चर्स में हम बात कर चुके हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट की, किस तरीके से होता है, जिसमें सिंपल डिफ्यूज़न, फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न और ऑस्मोसिस। आज हम बात करते हैं Active Transport की। Active Transport का पहली चीज़ क्या थी? एनर्जी खर्च होगी। दूसरी चीज़ अपहिल ट्रांसपोर्ट भी इसे कहते हैं। अपहिल ट्रांसपोर्ट से क्या मतलब है? Against the concentration gradient, against the concentration gradient. दूसरी तीसरी इंपॉर्टेंट बात वही अपहिल और अगेंस्ट the concentration gradient एक ही बात है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसी को आप कह सकते हैं फ्रॉम लोअर अगेंस्ट, मतलब अगेंस्ट the concentration gradient है तो किधर जाएगा? From lower to higher concentration. तीसरी इंपॉर्टेंट, इसमें जो इंपॉर्टेंट बात ऐड करने वाली है वो ये है कि इसमें हर डेफिनेटली ट्रांसपोर्टर्स का यूज़ होगा, पंप्स इन्वॉल्व होंगे, पंप्स का यूज़ होगा। तो ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गए। अब सबसे पहले समझते हैं प्राइमरी Active Transport क्या होता है, क्योंकि Active Transport है दो तरीके का, एक है प्राइमरी और दूसरा है सेकेंडरी। एनर्जी दोनों में खर्च होती है। अब थोड़ा सा डिटेल में चलते हैं, प्राइमरी Active Transport क्या होता है। प्राइमरी Active Transport जो होता है, बात वही फॉलो होगी, पंप इसमें भी लगा हुआ है, एनर्जी इसमें भी खर्च हो रही है, अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट चल रहा है। एक सिंपल बात है, मतलब जिस चीज़ का ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं उसी का पंप चल रहा है। प्राइमरी एक्टिव का जैसे एक पहला एग्जाम्पल हो गया, प्राइमरी एक्टिव सेकेंडरी एक्टिव होता है, और Active Transport में एक चीज़ और होती है, वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट, पैकेट बना बना के छोड़ना, उसको भी हम लोग एक शॉर्ट में डिस्कस करेंगे। तो प्राइमरी Active Transport में पहली चीज़ का एग्जाम्पल हो गया जैसे कि सोडियम पोटेशियम पंप, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बहुत चर्चा रहती है। दूसरा एग्जाम्पल कौन सा हो गया? Hydrogen potassium ATPase pump. तीसरा एग्जाम्पल क्या हो गया? Calcium ATPase pump. ATPase ATPase क्यों लगा है? इसमें भी सोडियम पोटेशियम एटीपीएस, एटीपीएस का होता है एटीपीएस एंजाइम काम कर रहा है और ATP as a energy source खर्च किया जा रहा है। हाइड्रोजन एटीपीएस पंप, ये सब प्रेजेंट है बॉडी में। अब एक थोड़ा सा सोडियम पोटेशियम पंप को समझने की कोशिश करते हैं। तो इसमें क्या हुआ, इसमें ये हुआ कि ये सेल था, सेल से करना है कोई मूवमेंट, तो ये लगा दिया यहाँ पर एक पंप फिट कर दिया, और पंप ने क्या किया, ये चीज़ भले ही बाहर ज़्यादा थी, फॉर एग्जांपल बाहर सोडियम का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, सोडियम बाहर 140, अंदर है 14 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, यहाँ 14 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, बट फेंक कहाँ रहे हैं? बाहर की तरफ, लगातार बाहर की तरफ फेंक रहे हैं। और पोटेशियम अंदर ज़्यादा है, बाहर कितना है? अराउंड चार, साढ़े चार, साढ़े तीन से साढ़े पाँच के बीच, अंदर 140 पोटेशियम, इसको क्या कर रहे हैं? अंदर फेंक रहे हैं। तो क्या हुआ? अगेंस्ट the concentration gradient चल रहा। बट प्राइमरी क्यों है? क्योंकि सोडियम को बाहर भेजना था, पोटेशियम को अंदर भेजना था, उसी के लिए एनर्जी खर्च हो रही, किसी दूसरे के लिए एनर्जी नहीं खर्च हो रही। सेकेंडरी Active Transport में क्या होता है, आपने एक चीज़ को against the concentration gradient pump कर दिया। फॉर एग्जांपल ये एक सेल थी और इससे हमने सोडियम निकाल निकाल के निकाल निकाल के बाहर फेंक दिया, खूब अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ये सोडियम बाहर निकाल के फेंक दिया, sodium ion, sodium ion, sodium ion भरे पड़े और अंदर बहुत कम है, बाहर बहुत ज़्यादा है, ये पूरा सोडियम आयन बाहर फेंक दिया। अब क्या हुआ, इससे क-, एक कंसंट्रेशन ग्रेडियंट हमने तैयार कर दिया, बाहर सोडियम बहुत ज़्यादा है और अंदर बहुत कम है। अब ये जो हमने क्रिएट किया, अब इसमें क्या हो गया, एनर्जी चलाई, पंप चलाया, एनर्जी खर्च करी और सोडियम को किया बाहर, कैसे, प्राइमरी Active Transport से। और फिर उसके बाद अगला गेम क्या किया कि यही सोडियम जो एनर्जी इसमें स्टोर हो गई ना, पहले काइनेटिक एनर्जी खर्च करके बाहर फेंका, अब एक पोटेंशियल बन गया ना बाहर कि बाहर बहुत ज़्यादा सोडियम है, अंदर बहुत कम सोडियम है। और जो ये ग्रेडियंट क्रिएट किया, अब इसी सोडियम के ग्रेडियंट को यूज़ कर लें। अब ग्लूकोज मान लीजिए अंदर ले जाना है तो इसी सोडियम के मॉलिक्यूल पे चढ़ा दिया ग्लूकोज, सोडियम के मॉलिक्यूल के ऊपर छोटा सा ग्लूकोज फिट किया और अंदर पटक दिया, फिर ग्लूकोज लगाया, फिर अंदर फेंक दिया, फिर ये ग्लूकोज लगाया, फिर अंदर फेंक दिया। अब इससे क्या हुआ, एंड सेकेंडरी क्यों बोला गया, ये बात जानने वाली है। सेकेंडरी इसलिए बोला गया क्योंकि प्राइमरी की आपने एनर्जी यूज़ कर ली सोडियम की, सोडियम को प्राइमरी ट्रांसपोर्ट कौन हुआ, सोडियम एनर्जी खर्च करके, और ग्लूकोज, ग्लूकोज उस सोडियम की एनर्जी यूज़ करते हुए अंदर आ रहा। अगर ये सोडियम बाहर लाए ही ना होते एनर्जी खर्च करके तो ग्लूकोज कहाँ से अंदर भेज देते। तो सिंपल सी बात है, सेकेंडरी Active Transport में भी एनर्जी खर्च हुई है, लेकिन जो हमने बंदूक चलाई है वो दूसरे के कंधे पे रख के चलाई, इसलिए उसको सेकेंडरी Active Transport बोल रहे हैं। एनर्जी किसी और की खर्च हो रही है इस मूवमेंट में। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है ध्यान देने वाली। और इसमें दोनों चीज़ें हो सकती हैं, इसी एनर्जी को यूज़ करते हुए सोडियम को मान लीजिए बाहर स्टोर किया या किसी भी आयन को बाहर स्टोर किया, ग्रेडियंट तैयार किया, अब चाहे हम उसकी पीठ पर चढ़ा के अंदर ले जाएं तो इसको हम कह देंगे को ट्रांसपोर्ट, अगेंस्ट ले जाएंगे तो इसको कह देंगे एंटीपोर्ट, है ना। को ट्रांसपोर्ट एंटीपोर्ट के भी एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। पहले हम सोडियम पोटेशियम पंप को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं कि सोडियम पोटेशियम पंप होता क्यों है, ज़िंदगी भर पीछा छोड़ता नहीं है, हर सेल में प्रेजेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पहला पॉइंट इसका ये है जो याद करते हैं, थ्री सोडियम किधर, बाहर, आउट, और दो पोटेशियम इनसाइड लाते हैं, ये मूवमेंट कराते हैं। अब अगर ये कभी याद ना आए तो ऐसे भी याद कर सकते हो, सोडियम कहाँ ज़्यादा होता है, सोडियम बाहर ज़्यादा होता है, पंप क्यों चला रहे हैं, अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, तो जिधर ज़्यादा है उधर ही तो और बढ़ाना है ना, इसका पंप का काम ही यही है। अब वहाँ हाई से लो नहीं जाना है, लो से हाई जाना है, लो से हाई जाना है। तो जाहिर सी बात है सोडियम बाहर ज़्यादा है तो हम बाहर ही और ले जाएंगे पंप चला के, पोटेशियम अंदर ज़्यादा है तो अंदर ले जाएंगे और चला के। तो ये सोडियम पोटेशियम पंप का जो मूवमेंट होगा ये अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होगा दोनों के लिए, सोडियम के लिए पोटेशियम के लिए। अब इसमें एक टर्म आ जाता है भाई कपलिंग रेशियो क्या है। कपलिंग रेशियो और कुछ नहीं है, ऐसे कहने में थोड़ा फैंटेसी सा टर्म यूज़ कर लेते हैं। कपलिंग रेशियो थ्री टू टू, क्यों? तीन सोडियम बाहर, दो सोडियम अंदर, दो पोटेशियम अंदर, तो थ्री टू टू हो गया। अब एक टर्म इसके लिए और यूज़ करते हैं, हम कहते हैं ये हेट्रोडाइमर है। हेट्रोडाइमर आखिर क्यों है? अब इस पॉइंट को थोड़ा सा समझ लेते हैं। हेट्रोडाइमर मतलब दो प्रोटीन से मिलके बना है, ठीक है। और हेट्रो क्योंकि दोनों प्रोटीन आइडेंटिकल नहीं है, अलग अलग हैं। अब ये अलग अलग प्रोटीन के एक बार स्ट्रक्चर को देखते हैं थोड़ा अच्छे से। ये एक है सेल मेम्ब्रेन, इस पर लगा हुआ है सोडियम पोटेशियम पंप। अब ये तो हमने बना दी, इसमें दो यूनिट है, एक बीटा यूनिट है और एक जो सबसे इम्पोर्टेंट और बड़ी सी यूनिट है वो है अल्फ़ा यूनिट। अल्फ़ा यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्फ़ा यूनिट पे ही सारी एक्टिव साइट्स हैं, बीटा यूनिट कोई खास काम नहीं करी, वो बस इसको एंकरिंग में हेल्प कर रही है। अल्फ़ा यूनिट पे बहुत सारी साइट्स हैं, कौन कौन सी हैं? एक ये नंबर वन हो गई, एक ये इधर बना देते हैं, ये नंबर टू हो गई, एक हो गई नंबर थ्री हो गई, एक ये नंबर फोर हो गई, एक ये नंबर फाइव हो गई। अब इन ये और ये यूनिट कौन सी, ये अल्फ़ा है, ये बीटा है, अल्फ़ा बड़ी बीटा छोटी। अब ये जो पांच साइट हैं इनका क्या काम है? ये जो फर्स्ट साइट है नंबर वन, इस पर कौन अटैच होगा? सोडियम। कितने हैं? तीन सोडियम अटैच होंगे। दो पे क्या है? बाहर की तरफ है, दो पोटेशियम अटैच होंगे। जो तीसरे नंबर की साइट है, तीसरे नंबर पे और कुछ नहीं होता है, ओबेन बाउंड करता है। ये कुछ नहीं, इसका इनहिबिटिंग सब्सटेंस है। अभी हम इसका थोड़ा रेगुलेशन की भी बात कर लेंगे तभी थोड़ा और डिटेल में आएगा। तो ओबेन इसको इनहिबिट कर देता है। चौथे पे क्या लगेगा? चौथे पे फॉस्फोराइलेशन होगा, फॉस्फोराइलेशन होगा, एटीपी से एडीपी बनेगा। और पांचवे पे क्या है? एटीपी बाइंडिंग साइट है। ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। सोडियम पोटेशियम पंप पहले पे लगा तीन सोडियम अंदर की तरफ, अंदर ही फॉस्फोराइलेशन हुआ। और अगर इसको ऐसे नहीं याद आ रहा वन टू थ्री फोर आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं, कोई ऐसा नियम नहीं कि यही वन यही टू, आप इसको कैसे कर लो। मेन चीज़ है कि ये पॉइंट्स क्लियर होनी चाहिए, अंदर क्या बाहर क्या। तो अंदर आपको पता है, अंदर दो चीज़ें हो गई, सोडियम अंदर था तो जाहिर सी बात है अंदर से ही अटैच होगा, क्यों? क्योंकि ये है साइटोप्लाज्म और ये बाहर है ईसीएफ, या इसको आईसीएफ भी कह सकते हैं। सोडियम अंदर कम था और सोडियम अंदर से बाहर फेंका जाना है, तो अंदर ही सोडियम अटैच होगा, बाहर तो अटैच होगा नहीं, बाहर फेंका जाएगा। यहाँ पर एटीपी की एक्टिविटी होगी पूरी की पूरी, तो ये भी क्लियर हो गया। और ये जो साइट है पोटेशियम बाहर अटैच होगा और ये जो इसका इनहिबिटिंग सब्सटेंस है ये भी बाहर से आके लगेगा। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब सोडियम पोटेशियम पंप जो है रेगुलेट कैसे होता है, कौन इसकी एक्टिविटी को बढ़ाता है? सोडियम पोटेशियम की एक्टिविटी बढ़ा रहा है, increases the activity of sodium potassium pump. ये कौन सी चीज़ है? पहली चीज़ हो गई थायराइड हार्मोन, बीएमआर बढ़ाता है, ऐसा याद रख लो, तो जाहिर सी बात है पंप एक्टिविटी बढ़ाएगा। दूसरा क्या हो गया? एल्डोस्टेरोन। तीसरा क्या हो गया? इंसुलिन। ये सारे के सारे सोडियम पोटेशियम पंप की एक्टिविटी को रेस कर रहे हैं। डिक्रीज कौन करता है? डिक्रीज करता है पंप की एक्टिविटी को डोपामीन, नंबर वन। नंबर टू क्या हो गया? अभी बात करी थी इसकी, ओबेन इनहिबिटर है। तीसरा क्या हो गया? डिजॉक्सिन, ये भी काम करता है, मायोकार्डियल कॉन्ट्रैक्टिलिटी को कम करता है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हो गई, बस इतना ही याद रखना। अब थोड़ा सा ही सेकेंडरी Active Transport पे एक बार फिर से आते हैं। सेकेंडरी Active Transport पे क्या समझा था? दूसरे के कंधे पे बंदूक लगाई, एक प्राइमरी ट्रांसपोर्ट पहले करके कंसंट्रेशन ग्रेडियंट बनाया और उस ग्रेडियंट में जो स्टोर एनर्जी थी उसका हमने यूज़ कर लिया किसी सेकेंडरी ट्रांसपोर्ट में, इसीलिए हम कहते हैं उसको सेकेंडरी Active Transport. क्यों? क्योंकि दूसरी एनर्जी यूज़ करी। अब जो सेकेंडरी Active Transport है जिसमें एनर्जी यूज़ करी दूसरी वाली, वो कई तरीके का हो सकता है। एक वो हो सकता है सिम्पोर्ट, एक हो सकता है एंटीपोर्ट। अब सिम्पोर्ट और एंटीपोर्ट को भी अलग-अलग नामों से जैसे कहते हैं। एंटीपोर्ट को हम और दूसरा क्या कह सकते हैं? एक्सचेंजर्स। दूसरा क्या हो सकता है सिम्पोर्ट का दूसरा नाम? को ट्रांसपोर्ट। अब दोनों में बात यह है कि ग्रेडियंट तो हमने एक बना लिया, अब वो चाहे अंदर बनाया चाहे बाहर बनाया, जिस चीज़ का ग्रेडियंट बनाया अगर उसके अलोंग लेके जा रहे हैं साथ में, जैसे सोडियम और ग्लूकोज एक साथ लेके जा रहे हैं, सोडियम का पहले हमने ग्रेडियंट बनाया बट सोडियम और ग्लूकोज एक साथ टाई अप करके अंदर की तरफ ले जा रहे हैं ग्रेडियंट बनाने के बाद, तो ये हो गया को ट्रांसपोर्ट। एक्सचेंजर का क्या मतलब हो गया? एक्सचेंजर का मतलब हो गया कि सोडियम का ग्रेडियंट बाहर बनाया, अंदर इसको ले जा रहे हैं और अपोजिट डायरेक्शन में कैल्शियम बाहर ले जा रहे हैं, तो ये क्या हो गया? सोडियम कैल्शियम एक्सचेंजर। अब इसके कुछ एग्जाम्पल याद कर लीजिए। सिम्पोर्ट के कौन से एग्जाम्पल थे? सिम्पोर्ट का एग्जाम्पल था एक तो S G L T, sodium glucose co transporter, दो तरीके के, S G L T one, S G L T two. दूसरा एग्जाम्पल क्या हो गया? सोडियम आयोडाइड ट्रांसपोर्ट। लोकेशन कहाँ है? Sodium iodide, iodine iodide transport कहाँ पे प्रेजेंट है? थायराइड ग्लैंड में। एस जी एल टी वन कहाँ प्रेजेंट है? इंटेस्टीन में। टू मेनली कहाँ प्रेजेंट है? रीनल ट्यूब्यूल्स में, ये थायराइड ग्लैंड में, ठीक। और एक एग्जाम्पल क्या हो गया? लूप ऑफ हेनले में मिल जाता है sodium potassium two chloride co transport, सब एक साथ जाएंगे, कहाँ प्रेजेंट है? लूप ऑफ हेनले में।
चौथा एग्जाम्पल क्या हो गया, सोडियम क्लोराइड को ट्रांसपोर्ट, ये एग्जाम्पल हो गया, ये भी प्रेजेंट है रीनल ट्यूब्यूल्स में। पांचवा सोडियम फॉस्फेट को ट्रांसपोर्ट, ये भी एक को ट्रांसपोर्ट का एग्जाम्पल हो गया। फिर उसके बाद क्या आया, सोडियम कैल्शियम एक्सचेंजर, ये तो पढ़ चुके थे अलग अभी बात की। दूसरा क्लोराइड बायोकार्बोनेट एक्सचेंजर, बहुत तगड़ा कहाँ काम करता है, आरबीसी में, आरबीसी में। तो आपने ये, ये कहाँ है, ये हार्ट में प्रेजेंट है, कार्डियक मसल में। तो ये दो एग्जाम्पल हो गए एक्सचेंजर के, सेकेंडरी Active Transport में एक्सचेंजर या एंटीपोर्ट। ये सारे के सारे एग्जाम्पल कौन से हो गए हमारे, ये हो गए को ट्रांसपोर्ट के। तो इस तरीके से ये एग्जाम्पल्स थोड़े से याद रखने हैं, रिकॉल रहेगा तो बढ़िया रहेगा, ध्यान में रहेगा। और अब थोड़ा सा शॉर्ट में देख लेते हैं वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट को, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे। वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट जो होता है पैकेट बना के ट्रांसपोर्ट करना। वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट हो सकता है दो तरीके का, आज पूरा एक्टिव निपटा लेना है। वेसिकुलर हो गया दो तरीके का, एक्सोसाइटोसिस और इंडोसाइटोसिस। अब इंडोसाइटोसिस मतलब, एक्सोसाइटोसिस मतलब सेल से बाहर फेंक देना, इंडोसाइटोसिस मतलब अंदर ले लेना। अब इंडोसाइटोसिस के कौन से एग्जाम्पल हो गए, एक तो हो गया इसी को कहा जाता है फेगोसाइटोसिस, दूसरा कहा जाता है पाइनोसाइटोसिस। तो पाइनो कब यूज़ कर रहे हैं, जब सेल ड्रिंकिंग, छोटी छोटी चीज़ें ले रहा है, सेल पी रहा है सिप करके, और जब खा रहा है तो हम क्या कह रहे हैं, फेगोसाइटोसिस, मतलब सेल ईटिंग। और तीसरा क्या हो गया, रिसेप्टर मीडिएटेड इंडोसाइटोसिस। ये भी एक तरीके की बात हो गई कि रिसेप्टर आया, उससे एक्टिवेशन हुआ और फिर उसके बाद इंडोसाइटोसिस हुई। तो ये रिसेप्टर मीडिएटेड, तो ये हुआ एक्सोसाइटोसिस, ये इंडोसाइटोसिस। अब इसको अगर थोड़ा सा डिटेल जानना चाहें तो एक्सोसाइटोसिस में जो मेनली प्रोटीन इन्वॉल्व होती हैं उनको हम कहते हैं, एक्सोसाइटोसिस में जो प्रोटीन इन्वॉल्व होती हैं स्नैर प्रोटीन, स्नैर प्रोटीन्स कहते हैं। तो रिसेप्टर मीडिएटेड जो इंडोसाइटोसिस होती है या इंडोसाइटोसिस में क्यूबलिन और कैब कैवियोलिन इन्वॉल्व होती हैं, यहाँ पर स्नैर प्रोटीन्स इन्वॉल्व होती हैं। अगर आप लोगों की डिमांड होगी इस चीज़ को बहुत डिटेल में पढ़ने की तो कमेंट में मेंशन कर दीजिएगा, तो I will give the detailed explanation of vesicular transport. एक पूरा कम से कम 20 मिनट 25 मिनट लगेंगे इस चीज़ को डिटेल में जाने के लिए। बट यहाँ पर मोटा मोटा या ये याद रखिए कि स्नैर प्रोटीन्स इन्वॉल्व होती हैं, ये कई तरीके की होती हैं। और इसका एक अगर एग्जाम्पल थोड़ी सी बात करें इन प्रोटीन्स की तो एक एग्जाम्पल हो जाएगा स्नैर प्रोटीन में, जैसे कि साइनेप्टोटैगमिन, साइनेप्टोटैगमिन। दूसरा क्या हो गया, साइनेप्टोब्रेविन।
साइनेप्टो ब्रेविन, और क्या हो गया स्नैप 25, और क्या एग्जाम्पल हो गया सिंटैक्सिन। तो ये सारे ये हमारे एक्सोसाइटोसिस में, एक्सोसाइटोसिस हम करते हैं यूजुअली किसकी हैं, हार्मोन्स की, जैसे कि इंसुलिन की कर रहे हैं। दूसरा हम क्या कर सकते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर की, जैसे एसिटाइल कोलिन की। तो ये सारा का सारा जो है ट्रांसपोर्ट होता है इंडोसाइटोसिस एक्सोसाइटोसिस की हेल्प से। तो एक बार क्विक रिवीजन की तरफ जाते हैं बहुत तेजी के साथ। Active transport का मतलब क्या हुआ, energy uphill transport against the concentration gradient, और पंप्स इन्वॉल्व होंगे, इसका मतलब लोअर से हायर जाएगा, अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट धकेला जाएगा। एग्जाम्पल क्या होगा प्राइमरी के, sodium potassium pump, hydrogen potassium ATPase pump, calcium ATPase pump, hydrogen ATPase pump, अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरीके के पंप मौजूद हैं जो ये काम कर रहे हैं, against the concentration gradient put कर रहे हैं। Sodium potassium pump coupling ratio three to two, मतलब तीन सोडियम बाहर दो पोटेशियम अंदर। और एक चीज़ डिफरेंस देखिए यहाँ पे, पॉजिटिव बाहर जा रहा है, तीन पॉजिटिव बाहर जा रहा है, दो पॉजिटिव अंदर आ रहा है, तो लगातार सेल में इलेक्ट्रोनिगेटिविटी आ रही है, इसीलिए हम इसे क्या कह रहे हैं, इलेक्ट्रोजेनिक पंप। ये सेल को अंदर से निगेटिव कर रहा है, तो इसीलिए हमने क्या कहा इसे, इलेक्ट्रोजेनिक पंप, ठीक है। फिर हेट्रोडाइमर होता है, alpha unit beta unit, alpha unit बड़ी होती है, अल्फा में पूरी पांच अटैचमेंट साइट होती हैं, अंदर सोडियम लगा, फॉस्फोराइलेशन साइट हो गई, एटीपी बाइंडिंग साइट हो गई, और बाहर पोटेशियम और ओबेन लगा, जिसका काम है ओबेन का इनहिबिशन देना। सोडियम पोटेशियम पंप की एक्टिविटी कौन बढ़ाता है, थायराइड बढ़ाता है और एल्डोस्टेरोन बढ़ाता है और इंसुलिन बढ़ाता है। ये सारे के सारे एक्टिविटी रेस करते हैं। डोपामीन, ओवेन, डिजॉक्सिन, ये सारी की सारी एक्टिविटी को कम करते हैं। अब सेकेंडरी Active transport दो तरीके का हो गया, सिम्पोर्ट, एंटीपोर्ट। सिम्पोर्ट मतलब जिसको ढकेला था बाहर उसी के साथ उसी की पीठ पे चढ़ के दूसरी चीज़ आ रही है। एग्जाम्पल एस जी एल टी इन हो गया, sodium glucose को ट्रांसपोर्ट। एंटीपोर्ट एक्सचेंजर का क्या मतलब हुआ, जो चीज़ का कंसंट्रेशन ग्रेडियंट बढ़ाया बनाया था उसको ले गए अंदर की तरफ या बाहर की तरफ अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, और उससे जो फ्लो से एनर्जी जनरेट हुई उसको यूज़ किया दूसरी चीज़ को बाहर करने का, मतलब एंटीपोर्ट। एग्जाम्पल्स हम लोग डिस्कस कर ही चुके हैं। वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट में एक्सोसाइटोसिस, इंडोसाइटोसिस, इंडोसाइटोसिस में phagocytosis, pinocytosis, receptor mediated endocytosis. Exocytosis में जो मेनली प्रोटीन इन्वॉल्व होती हैं वो स्नैर प्रोटीन्स होती हैं। एग्जाम्पल्स हम लोगों ने देख लिए। और यूज़ किसका करते हैं, आ, हमेशा हम यूज़ करते हैं जो हार्मोन का सिक्रीशन करना है, न्यूरोट्रांसमीटर का करना है, एक्सोसाइटोसिस से होता है। तो यहाँ पे क्लियरिटी हो गई। बाकी आप लोग डिटेल में पढ़ना चाहिए तो वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट इत्मीनान से पढ़ाया जा सकता है, बीस मिनट आधे घंटे लगेंगे, तब उसका थोड़ा डिटेल डिस्कशन होगा। Okay, thank you.